आज मैं आपके लाएं पनीर की सबसी की रास्पी जो बहुती फटरबर बनकर तयार होती है बहुती जल्ली बन जाती है और बहुती टेस्टी बनती है तो चलिए देखते हैं यह मैं नहीं पैड में तेल पहले से इसको प्रीहिट कर लिया था कि देखें मेरा तेल गरम हो गया अब मैस में थोड़ी सी प्यास जा लूँगी थोड़ी सी कासूरी मेती ज़सी हल्की सी प्यास लाल हो जाएगी बहुत इजी रेसिपी है और बहुत जल्दी बनकर तयार हो जाती है अब यह मैंने प्यास दिया था जो कि तीन मीडम साइस की प्यास मैंने चॉप काया था इस सब चीजों को मैं डाल दूँगी इसको मैंने पाइनली चॉप कर लिया है इस सब चीजों को मैं आड़ कर दूँगी अब चमा चमा टालूँगी नमक का अपनी टेस्ट कॉर्ण डालिएगा हलका सिंब्ल चलाओंगी अब फोज दरी के लिए थाक के रख दूँगी तीन चार मेट के लिए प्यास अब तर वाटर कर जाएं हलका से उपर निचे करके अब मैं इसको एक प्लेट से थाब दूँगी और तीन चार में तक पकाऊंगी जीरी आज़ पर हमारी प्यास टमाटर हरी में के लगवाग सब गल गया है कि तंडर हो गया है अच्छे को मैंने पनीर लिया था जिस थोड़ा से मैंने मैश्ट कर लिया थोड़ा क्यूश में रखे इस अच्छी को मैं डाल दूँगी कि अच्छी बहुत लजी सब्सब्स बन कर तयार होती है बहुत ही मिंटों बन जाती है जटल बनने वाइड रैसिपी है जो आपके पास टाइम मिल्कुल ना हो तो आप यह बनीर की सब्सब्स बनाएगा आप जल्दी बहुत ही अच्छी बनकर तयार होती है इस देखिए बढ़ियां खुश्भू हो आ रही है इसको चाल में तक पकाऊंगी त्रलसस का पानी कतम अधियागा शूर्व मुलता है कि इसको अधियां क्लर आया है ऑधिए बढ़ियां करते हैं तो यह ग्रीकूँ पानीर की इसको आपके सब्सक्राणि करते हैं कितनी बड़ीया बनकर तयार हुहा लोगी है आप एसको जरूर ट्राइ करे गबाई लगान कर पारी लजीज बड़िया बनकर तयार होती है हमाई सब्छ Всем क्यार ये लगाई उसको जरूर करिएगा पणीर जलंदी लजीज बनने वाई सब्जी है पनीर सबजी, देखें कितनी गजीज, कितनी बड़ी बन का तयार हुए ही हमारी पनीर की सबजी, बहुती जाइकेदार है, रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक करिएगा, और हमारी रेसिपी को शेयर करिए, और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करिए, थैंक्स पॉर